मेरे साथ मेरे पहले मेमान है आज कपिल मिश्रा घार्तियन्ता पार्टी के नेता भी है और बहुत अच्छे वक्ता भी है बहुत बहुत आभार और ये मुझे नी बता था कि मैं पहला मेमान हूँ आपका पहला मेहमान होता है तो सारे इप्दारमदार उसी पर होता है वो समझालता कैसे है आपने बोला था यह मनीज सिसोडिया सतित्र जैन और अर्विंद केजरिवाल तीनों जेल जाएंगे अंदर वो जा रहा है जिसने चल किया प्रपंच किया दोखा दिया तो कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन वो इस्तिफा उनको देना पड़ेगा जहां हाथ लगाओगे वहां से एक फोर निगलेगा और लेकिन तार आपकी वड़ी खुंदक है आपकी नहीं मेरी खुंदक इसलि कीजरीवाल मुष्से है का ये बाद में बस एक बाद खोड़िएंगे लिए वाहत है। लेकिन एक मन मन में सवाल आया कि मोदी जी को इंप्रेस करने के लिए सब कुछ किया गया देखो ये कितना अच्छा सवाल है आपकी नानी खुष्टी राम मंदिल बनने पर हाँ मेरी नानी नाना दादा दादी सब बहुत खुष्टी नमस्कार मैं हूँ अमीश देवगुन अक्सर आप मुझे टेलिविजन स्क्रीन पे देखते हैं लोगों से बरे कठिन सवाल पूछते हुए लेकिन एक प्रियोग आज हमने करा है और मैं एक पॉड्कास्ट लेके आया हूँ जिसमें मैं कठिन सवाल तो पूचूंगा ही लेक और बहुत अच्छे वक्ता भी है कपिल जी आपका अबिनंदन है इस पॉड्कास्ट में बहुत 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 आभार और यह मुझे नहीं पता था कि मैं पहली गाड़ी होती है पहला मेमान होता है तो सारे सब कुछ दारंदार उसी पर होता है वो समभालता कैसे मेरा स्व पूछा चाहता हूं जो कि मैं आपका बयान देख रहा था बहुत सोचा कि आपके जीवन पर पूछता हूं फिर आपके छे साल पुराना मैंने बयान सुना जिसमें आपने बोला था यह मनीज सिसोडिया सतिद्र जैन और अर्विंद केजरीवाल तीनों जेल जाएंगे इस कि जिब 6 साल पहले मैंने अर्विन केजरिवाल के खिलाफ आवाज उठाई सरकार में रहते हुए आवाज उठाई और सतिंदर जैन के खिलाफ बोला कालाधन और शेल कंपनियों के बारे में तब कि उनके खिलाफ एक भी नहीं थी मैं गया सी भी में मैंने डॉकुमेंट दिये लेकिन वह पूरी प्रक्रिया थी जांच की तत्यों के जो भी इन्वेस्टिकेशन होना है गवाहों से पूस्ताच होनी है वह सब प्रक्रिया बहुत लंबी चली इत्ती और मेरे को यह लगता थ है कि एक जमीनी कार्यकरता का आक्रोश था गुस्सा था जो यह देख रहा है किस बात का था कि हम जिस जो देखके आये जिसको हमने समझा था कि यह तो देश बदलेगा विवस्था बदलेगा और ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ेगा उसका एक दूसरी रूप दिखाई जिसके बाद कचुछी वाल ने आपको अरूप निलगा याव आपको यह पार्टी के खिला था आपको क्योंकि मैंने 17 गया के ऊपर सवाल उठाया था और अंदर वह जा रहा है जिस ने चल किया प्रपंच किया दोखा दिया और कोई ऐसा पाप नहीं है जो छोड़ दिया हो करने से सब्सक्राइब करने के लिए नरेंद मोदी अमिच शाह जेपी डड़ा पूरी बीज़ लग गई है सब चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी सब्सक्राइब करने के लिए दो राज्यों में इतने विधायक है बनी किसलिए ती आज अर्विंद केज्रीवाल को लालु यादव इमांदारी का सेटिफिक्ट दे रहे हैं इसके आप कहते हैं कोई पार्टी नाम की चीज बची है राहुल गांधी उनके उनको सपोर्ट म दूब मर जाना चाहिए अगर तुम्हें लालु यादों से इमांदारी के सर्टिफिक्ट लेने के दिन आ गए हैं तो इतने दुर्दशा किसी दुश्मन को भी ना दिखा इश्वर लेकिन आपने आपने भी एक आरूप लगाया था कि दो करोड़ उपे वाली बात कई थी मैं लगा आपने भी हिट अंडर्ण किया नहीं मैंने तो इडी में गया लेकिन किताब लिया कि मेरे पास सीला जिक्षित के खिलाफ सबूत है लेकिन केस एक भी नहीं किया मैंने जब भष्टाचार के आरोप लगाए तो केस भी दर्च कराए और जिन पे लगाए वो जेल अर्विंद केजरी वाल ने जिन पर पिस्टाचार के आरोप लगाए कोई जेल नहीं गया है लेकिन मैंने जिन पर लगाए वो तीनों जेल के अंदर वैठे हुए हैं वहीं बैठके देख रहें हम तो कार करता थे ना नीचे बैठके हम सोचते ते कि कभी किताब ने लिए जब दिल्ली हम भी तो पड़े मंत्री बना केजरीवाद के सरकार में तो मुझे लगा कि हमें तो बश्टा चाल से लड़ने के लिए मैंने एक इंटर्नल कमेटी बना दी जलबोड की शीला दिक्षित के कारेकाल की जांच की और उस कमेटी ने एक रिपोर्ट दे दी कि टैंक शीला के बश्टाचार की जांच यह तो हमने वादा किया तो केजरीवाल ने मुझे एक बात बोली ती जो मैं आपके चैनल पर कहना चाहते हूं जी उन्होंने उस दिर मुझे यह का कि कपिल अगर मैं तेरे को बश्टाचारी बोलूंगा न तो तेरे घरवाले भी तेरे प लेकिन के जुरिवाल कहते हैं कि अहंकार नरेंद्र मुदी का बीजेपी का शासन का है इसलिए मेरे इसको टारगेट किया रहा है क्योंकि मैं सामने खड़ा हूं नरेंद्र मुदी जी ने खाता कि तेलंगाना की साउथ की लाविला के दिल्ली के अंदर को रोना के काल में हुँआ उनरेंद्र मुदी ने का थालता कि अद्धा भेच पहुए के सास्त पहुवा बेच मुफट्मे। यह कर ने के लिए है चेजरिवाल राजनीती में अने क IF घजरिवाल करो लोगों को सिलेंडर चाहिए थो औकसीजन के थे तब अध़ा पहुए उसट के मीटिंग क किसे सोधिया किस से मिल रहे हैं किस से मिल रहे हैं किस से मिल रहे हैं विजनाय किस से मिल रहे हैं यह सब कुछ दिल्ली में ठीक है कि जिस पार्टी को आप बिलॉंग करते हैं बीजेपी को उसने वोला कि उन्होंने एलेक्टराल बॉंड खरी दे हैं एक आरूपी को क्लीन चि बोल पारे में एक बात चुबने वाली बात है कि मनीश जेल गए कि इसका मतलब को कुछ नहीं पता आप केवल भाग रहे हो एक चौर जो रंगे हां तो पकड़ा जाता है उसके बात चटपटा था चिलाता है हाई मार दिया है मर गया वह तमाशा है यह तकिन इस तमाशें से क पष्ट है सक्ष्ज गंभीर हैं कवा बोल रहे हैं और डिजितल एविटेंस बोल रहा है कि और इसलिए कोही से उन्हें जमानत मीनिक पनी है लेकिन सब तो बात करता ही थे लेकिन एक एक करके योगेंदर यादव अर्विन जी को छोड़ के चले गए कुमार विश्वास ने छोड़ दिया यहां तक कि मैं आम आदमी पार्टी के गुरू मानता हूं अन्ना अजारे को जिनकी वज़से जिनके नित्रत में पूरा अंद लग लग हो गए और अर्विंद केजिवाल रहे और उनके साथ उनका एक पॉलिटिकल एट्मॉसफेर रहा लेकिन वह जीतते गए चुनाब पंजाब भी जीते दिल्ली पे दो बारी जीते दिल्ली और एक पंजाब लेकिन 99 परसेंट चुनाओ तो हारे हैं वो जो लड़े लेकिन क्या कहके आयते हैं और क्या करते हो पक्ड़े गए ये जन्ता बिरोस्पाρ कर रही है अंहीं अब चुनाओं में पता लगे 36 अजिन्यola सामनी वा कि argument कि लेगा फ्रलिक्षित्म विशास को जाते होई देखा एक एक कि प्यांड़ में जुबान मैं जिसके मुमें मेरे लहजे में जी हुजूर नहीं था इसके सिवा कोई और मेरा कसूर नहीं था तो जी हुजूरी करने वाले लोग चाहिए थे वहाँ पर परशांद बूशन योगंदर यादव आज भी वहीं खड़े हैं जा केजरीवाल खड़े हैं विचारधार में लेकिन साथ नहीं खड़े रह पाई तो पीठ में अगर रीड है मुह में जुबान है और दिमाग में तर्क है तो अरविंद केजरीवाल के साथ नहीं रह सकते क्योंकि वहाँ पर अंधा मतलब केजरीवाल बोले कि EVM तो सौरब भारत वाज खड़ा हो के वह गत्य की EVM लेके खड़ा हो जाएगा और दिखाएगा EVM फिक्स है इस तरह के अतार्किक इल्लॉजिकल और आप पढ़े लिखे होने की बात करते ते आज आज आप दिली को दिली में लालुयादों का मॉडल इंप्लिमेंट करने की बेशरम कोशिश कर रहे हैं पर लालुयादों ने इस्तीफा दिया इस देश इस देश में लेकिन और कर रहे हैं आप जेल में बैठे हो ब्रश्टाचार के अंदर पकड़े गए अभी जेल नहीं गए एडी की कस्टड़ी में ब्रश्टाचा जेल चले गए हैं लेकिन उनकी आत्मा है पास ह sagen यह वह बाबा बेंगाली वामा वह बटर यह कैसी वात है आया यह वह फार थैक चुलेय है वह शुवाशना कराने किस दिन एक फारव चुनाव लोगों कर से के लिए पार्टी बनाई थी लिस्ट कॉंसिटुटुशन क्लब में गोशित की गई थी अमिश भाई आप भी थे और मैं भी था इनके अब तो वह वकील है अभी शेक मनुसुईवी सलमान खुरशीद कपिल जैसे लोग आपको इमांदारी कोट में सावित करने कोशिश कर रह कर रही है और अगले मोखे मंत्री होगी किस तरह से अभी तक को अद् माध्वी पार्टी ने कुछ और पर इसका pior करा हुए पर उस कुर्सी पर इठाया ना उसी स्वरूप में बिठाया उसी सेटप में बिठाया इस सेटप पर मुख्यमंतरी बैठते थे दो दरब तिरंगा जंडा लगा दिया इधर बगस सिंग जिल इधर अंबेटकर जी और नीचे बैठके आप आत्मा बाबा इस तरह की बाते कर यह तो सबसे बड़ा बाबासाब मेंट करके आप माने इससे बड़ा क्या आप मानोगा कि एक भिष्टाचारी को बचाने के लिए अप उनकी फोटो का इस्तेमाल कर रहे हो और मैं यह कहता हूं शपत आपने ली नहीं है आप उस कुर्सी पर बैठे कैसे सुनिता केजरिवाल जी स्वयम भी तो अधिकारी रही है मिश्वाई जी उनको क्या कुर्सी की गरिमानी पता तो यह क्या चल रहा है और फिर यह तो वह अपराद है जिसमें ताइल खरीदने और पड़े खरीदने के लिए शीष महल के उनके भी जाने की बाते सामने आ रह कुर्सी पर बैठे क्योंकि जो बैठेगा वो घर उसके पास जाएगा यह चटपटाहट करूप यह चुटपटाहट है न कोई वेक्ति यह बोले मैं जेल से सरकारे चलती हैं जेल से तो अपरादी गिरह चलाने की कल्पना करते हैं गैंग चलाने की एक्स्टाउशन के रैक लिखते कैसे जब उन्होंने कलप नहीं की ती कि को इतना भी निरलज्ज होगा जो भिष्टाचार में जाएगा और बोलेगा मैं कुर्सी नहीं छोड़ूंगा सामान नयतिकता का तक आजाता कि इस वक्त आपको छोड़ देनी जाए यह आप सामान नयतिकता से भी कि आज अंगली मठ उठाई जन्ता का जना देश रही है लेकिन में तो लिए उसक वक्त मेडिया में बानीर बात बोली कि evm के दोशट मेंसे कुछ नी होगा गाइव जना देश है किल को एक भर बटन नहीं नहीं को यह कहा रहे है ऐसे राध तो वहां रहता वहां को भी पह समस्च तो अभी किसी ने सलाह नहीं दी होगी अर्विंद जी को की स्तीफत देने वाले लोग वहां टिकनी क्यों सौरभ भारद्वाज की मजबूरी है अगर वहां जिन्दा रहना है तो जूट बोलना पड़े आतिशी आप देख सकते हैं मुझे नहीं लगता आतिशी तो खैर राजनित्रिक के मापडंडों में शायद केजरिवाल से भी जादा कहीं बुरी साबित हो लेकिन लेकिन मुझे लगता है कि सलाह दे सकने वाले लोग अर्विंद केजरिवाल से बहुत पहले दूर चले गए तुलसी दास जी ने लिगा ह सद्धा का बिदास हो रहा है मैं जिस प्रफेशन में है यानि आप कर रहे हैं वहां पर भी कई अनुमान जी मैंने अपने जीवन में बहुत उतार चड़ाओ देखें राजनीती तो उतार चड़ाओ होती ही है और खास तोर पर केजरिवाल के साथ जो लड़ाई थी वह कोई समाने लड़ाई नहीं थी आपको विधान सब्सक्राइब में मुझे ध्यान में आता है आपको मेरे ओपर हमला किया है मतलब आपको गर्दन से पकड़ लिया थी तीस पैतीस में लेज ने मिलके पकड़ाई लगबक सभी ते और अध्यक्ष जो है वो जानमूज के माइक पर यह बोल रहे हैं कि जैसे कि मेरा कोई दोश हो और कैमरे पर दिख रहा है कि कौन हमला कर रहे ह तो और वो वो लोग थे जो कल तक साथ ही थे जो लोग यह कहते थे कि हम बश्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे या इस तरह की लोग थे या अरविंद केजरिवाल के दोरा भी जिस प्रकार का जूट देखा गए अपनी आखों से जो मैंने देखा अरविंद केजरिवाल को लेकिन आखों में आख डालके सावजनिक तो पर उनके ब्रिष्टाचार के बारे में लड़ने का साथ बजरंग बली ने मुझे दिया यह मेरे मेरे भागे में लिखाता है यह लड़ाई तो निश्चित तो पर और मैंने उनके उपस्थिती को जीवन में कई बार महसूस कि और उसी से शक्ति मिलती है उसके अलावा और कोई शक्ति जब आप कमजोर पड़ते हैं तो इश्वर होता है जो आपके साथ होता है और मैंने वह साथ जीवन में बहुत बार महसूस किया कहते हैं तुम रक्षक काहू को तो तो आप पॉलिटिक्स में रहकर आप कई सब्सक्राइब करने का मन करता है कि दोस्तों के साथ बैठने का कहीं घूमने जाने तो कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं जनरली करे लेते हैं क्योंकि हम लोग तो यह आप राजनीती बदल चुकी है तो ऐसा कुछ बहुत कुछ ऐसा नहीं है जो मन में हो और फिर हम कोई सिफ पॉलिटिक्स नहीं करते हैं समाज के बहुत सारे आयाओं में अल्रेडी बिजी है तो दोस्तों का भी एक बड़ा समू है पर है यह जरूर होता है कई वार जब धोल बज रहा है तो यह होता है कि पता नहीं सब क्या सोचेंगे यह राजनीति इसमत कौन से दौर से गुजर रही है इस हमारे हाथ कभी आपके साथ ऐसा हुआ एक सवाल में पुछ रहा हूं आपके साथ ऐसा हुआ बीजेपी चुनाव हार गई और आपको किसी रिष्टेदार की शादी पर जाना पड़ ग चार लोग साब में बैठे हो जवर्दस्ती उदासी नेगर्टिव बाते कर देख तो उनके साथ आपको उस टोन में बैठना पड़ेगा तब मेरे मन में जरूर कहीं ना कहीं तो आपको लगता यहां से निकलो यहां से थो सब मैं क्या करूं आर गए तो आगे बढ़ना है अच्छी बात करो इस तरह के पल डेफिनेटली आते हैं माता पिता आप पिता जी पैता जी वैसे तो मेरे अध्यन ज्यादा करते हैं लेखक हैं विचारक हैं उस्त के लिखी है उन्होंने गांधी गांधी वात पर भी और राष्ट पर सब्विता पर इतिहास पर तो ज्या पहली है है हम लोग सब साथी रहते हैं उनकी कोई सीख जो आपको वह आप आपको नोंने बच्चन में यह उस अब देखा है और legacy हिशह जनोंने जीवन में बहुत कुछ देखा है लेकिन हमेशा हमने किया था मुस्कुराथ देखा है और वहमें राजनीती में जेए उनिध नहीं देखना हो और यह रहाए पहले जीवन में उनके जीवन से अध्य जीज को सीखा जीवन में कुछ भी हो गया हम तो आज हमारी तो राजनीती को उता चड़ा होते लेकिन एक विवस्थीत जीवन लेकिन एक हमारी इस पहली की जनरेशन ने विपंडता भी देखी है बहुत कष्टों से यहां तक आये हैं दिल्ली आना गाहों से होकर वह कहां देवरिया प्यासी फिर ऐसे होते हुए दिल्ली आकर बसना रहना वह कष्टों का दौर होता है लेकिन उसके बावजूद भी शायद हम जादा निराश हो जाएं लेकिन मैंने उनको कभी निराश देखा तो आप निराश हो जातें कभी कबार कभी कबार तो डेफिनेटली जब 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 खास दोर पर जब यह पूरा यह लड़ाई थी तो एक दोर ऐसा आया था मिश्वाई जब मुझे लगा कि यह बहुत बड़े लोग हैं जिनसे मैं लड़ गया हूं यह बहुत दोर संगश्व का दोर ता वो सहज दोर नहीं था और उसमें घर में चोटे बच्चे हैं वह बच्चों धमकी भी आई और बच्चे कोई स्कूल में पढ़ा है इस तरह की चीज़े कि पता कर रहे की कोशिश एक एक सवाल अभी भी आम आपमी पार्टी के रहे बात होती है बहुत अच्छे संबंद भी है और पीट पीचे सब कहते हैं कि आपने जो तब बोला था आज सावित हो रहे हैं तो मतलब उनसे बात होती है और उनका नाम सारपजिन के तौर पर आप नहीं ले पाएंगे अविशक्ता नहीं है वह भी बिचारे फच जाएंगी लेकिन वह अच्छी मुहिम चला है और आपकी मैं यह तारीफ करना चाहता हूं आपने जो मंदिरों को साफ करने की बात कर यह बहुत अच्छी थी लेकिन अगर कोई राजनेतिक व्यक्ति हैं सोचे कि मेरा जो नेता है वह मंदिर की सफाई से इंप्रेस होगा जी तो यह तो बहुत ही अच्छी पार्टी में तो हैं जहां पर इस कारे को लोग यह सोचेंगे अच्छा यह सफाई कर रहा है इसका मतलब अपने नेता को इंप्रेस कर रहा होगा तो गर्व है मुझे कि कम सगम हम एक इसी जगे पर लेकिन मंदिरों का एक मुद्दा ऐसा है जो हम हम सब के करीब ह हमने देखा कई बार हम लोग उसको अंदेखा कर देते हैं तो मंदिर की विवस्था को लेकर हम लोग उने शुरू किया अब लगबग दो साल हो गया हर महीने के पहले रविवार को देश के लगबग एक हजार मंदिरों में लोग सवचता सेवा अभियान चलाते हैं और में ताकत बहुत हमारा मतलब दिल कई गुना चोड़ा हो गया जब पदानमंत्री जी के मुह से यह आवान सुना क्योंकि तब है समझ में आ गया कि अब यह चोटा नहीं रहेगा अब सारा देश इसमें शामिल हो जाएग और एक लोगों के मन की बात तो रही है तो राम में यह भाव आया कि तिरुपती में विष्णुची विराजमान है और वहां मा लक्षमी की अभूत पूर कृपा है वहां पर सोना चांदी चारता है लेकिन अयोध्या में रामलला बाल रूप में विराजमान है तो बाल रूप में जो मा की कृपा होगी जो इश्वर प्र इश्वर इस देश पर उनकी जो प्रसन्यता है उनका जो आशिरवाद है वह किसी और इस तर पर पहुंचेगा और वह शायद देश में दिखने भी लगए आज से साल पहले आठ साल पहले आपने कभी सुच्छा था कि अयुद्या में राम मंदिर बन पाएगा मेरे कासे सबके मन में यह संदय था कि शायद बहुत लंबी प्रोसेस चलेगी या जब बनेगा तो तो संघर्ष की स्थिती भी पैदा हो सकती है वाद विवाद विरोध आपके नानी खुष्टी राम मंदिर बनने पर मेरी नानी नाना दादा दादी सब बहुत खुष्टे किसी ने सब्स्क्राप को उस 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 विशे को आप कैसे डिल करते मैं र्व का यह कुछता हूं कि किन पीडिट को तो तो उनके परिवार की मदद करने के लिए अगर कोई गया तो इसन किसी के पेटम, कन हिलाल साहु की है घारज़ चान। प्रवीन नेक्टारू जी, जारखंड में, ढुमका में, जिब बिटिया के साद Music जिवीत जला दिया गया राजिस्तान में, करोली में, पुझारी, दिली जांगीर्पूरी तो इस जटने भी मामले हुए तो यह म हैंने तो नहीं है, लगिन लोगों से अप्भीर हैं नहीं हुए या जर्ण लोगों मदफरा है, अन अन शुनम गैज दिल्ला ब्शयु का सांक गावँ परिणंगे क cachra hiulli angling के का मुझेल में बीकिन नो latWindha का आरोप एक समय पर पूरी लगाने का प्रयास हुआ और आपको एक बयान भी काफी वाइरल हुआ था जिसमें बोला था कि अगा आप सड़क खाली करा ले नहीं तो डी सीपी साब हम को तरीका आता है सड़क खाली कराने का तो वह पूरा विवाद जो था उसने कही न कहीं आ बीमारों को अस्पताल जाने से रोग दिया जाए लोगों को नौकरी और कामधंदे पर जाने से रोग दिया जाए बच्चों को स्कूल जाने से रोग दिया जाए तब को एक आदमी खड़े हो कि यह बोले कि यह सड़क खुलनी चाहिए इसमें हिंदू-Muslim प्रांस बाश् सबस्क्रीबम बंम मेंरे पर बंते च्छिसके हैं आगिया इसके हर्ग ना इसके हाथ किा रोल दिसम बान दिल्ली जनsplिंवरी की अभी में क्या हुआ हुआ वो वचाड धो चाड़त है सबस्क्रिद करूंफ। fuckin तो मैं यह कहता हूं कि तंगा लग जाता है कि कपिल मिश्राने के परवेश वर्मा ने बयान दिया वह वायर लोग अनुराक ठाकुर केंद्रिय मंत्रिय उनका नाम आने लगा यह जो एक जिसे एक ही सांस में तीन चार नाम लिए जाते थे कि आज उस्विशे के बारे में आप क्या काना चाहते हैं मेरे को तो केवज के वालू में किससे लट रहें एक प्र Qur antagon ये ये मशीनरी जूंट लाइओ जो पैकने की प्लानिंग करें जो प्रपगंडा करते हैं लेकिन एक उस हिंदू-मुस्लिम डिवाइट से क्या बीजेपी को भी लाब मिलता है एक पॉलिटिकल फाइदा मिलता है नहीं बीजेपी को फाइदा मिलता तो बीजेपी कर रही होती ना कर कौन रहा है कोन कर रहा है इसमें तुष्टिकरण की राजनेती कौन यह मानके चल रहा है कि यह 20% वोट मेरी जेब में जाएगा और किसी की जाने नहीं दूगा कौन यह क्यों लगता बीजेपी आप लोगा काम पाट बताए यह ट्रिपल तलाक इस देश में खत्म हो त्रिपल तलाक एक स क्योंकि उनको यह क्या रहा था सड़के बंद थी लोग अपने 35 लाख लोग जमना पार के जमना पार में 35 लाग की अबादी और दो ही सड़कों से पूरी दिल्ली से जुड़ते हैं वो दोनों सड़के आपने काड़ दी आप 35 लाख लोगों को क्या करना चाहते थे और उसके पर जो वहां पर क्या होता कभी मैं आपको एक एक रिक्वेस्ट करूंगा आपसे अबी मौका मिले आप यमना वियार में बजनपूरा में इन छेत्रों में जहां पर दंगे हुए जहां पीडित है उन चेत्रों में आप खुद ही आप लोगों से ग्राउन पर जले भी आप कि क्या कलपना तीत है जो तैयारी की गई इश्वर ने बचाया है वहां पर लोगों को और स्वभाग्या है कि वो दंगे उस चेतर में होकर ही रुक भी अपने प्रोपेगंडा मशिनरी की बात करी तो आपको लगता है कि आपकी एक साथी नुपूर शर्मा उन पर भी से और वह एक बहुती सकरात्मक महिला है और मुझे लगता है कि ठीक है जो भी जो भी वह वह इस दोर से निकल जाएंगी वह इस दोर में तूटेंगी नहीं यह निश्चित है लेकिन मुझे लगता है कि किसी के बोलने पर सजाए लेकिन किसी के बोलने पर कुछ नहीं है औ और ऐसा भी एक वर्ग है इस देश में जो इससे हजारों गुनार ना केवल बोलता है बलकि करता भी है बलकि करता भी है और भगवान राम को क्या बोला और वो वो एक कारेकरम जीत गया और कितनी करोड़े की भी राई उसको रिसीव करने के लिए तो फिर आईसा हिश्णु क अला बात होती है और महाकाल की कृपा है लेकिन जब यह पूरा इंसिदेंट हो रहा था और जो उनके साथ हो रहा था जिस तरह की धंकिया आ रही थी तब उस समय आप क्यूंग से बात होती थी हाँ बीज़च में मेरी बात हुई है और किसी भी परिवार के लिए कोई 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 समाने इस्थिति तो नहीं है किसी पिता के लिए अगर उसकी बेटी के साथ ऐसा हो किसी मा के लिए किसी बहन के लिए दोस्तों के लिए यह कोई समाने पर इस्थिति नहीं है और मुझे लगता है कि तराजू के पढले बराबर नहीं है किसी को छोटी सी चीज की बड़ी सजाए और किसी को बहुत बड़े अपराद का भी कोई सजा नहीं है आपने बहुत अच्छी बात बुली कि तराजू के पलड़े जो है वो बराबर नहीं है और हमने देखा है कि कई बार देवी देवताओं पर टिपनी करके लोग आराम से दिकल जाते हैं माफी मंगाल में अपकी बार टीएमसी ने टिकट ऐसे लोगों को दिया है जिन्नों ने हिंदू देवी देवताओं पर भद्धी टिपनिया की बद्धी स्केच दिखाए इस तरह के लोगों को जैन्यू में जिस तरह के लेफ्ट के जो केंडिडिट थे उनकी अगर बात करें तो तो और नुपुर शर्मा को रहना पड़ना की इवन कॉंग्रेस पार्टी के कंडिडिट की लिष्ट अगर आप देखे तो जिन्नों ने भारत माता की जै का अगरेस का भाष्ष्य क्या लगता आपको सबको बता है मुझा लगता है कि है अधिस हैड लेस अधिस हैडलेस तो उस एक ही दिशा हो सकती है यह पताई है कोंग्रेस और आमानमी पार्टी साथ कैसे आगे देखिए इस पार्टी को आज कौन लोग चला रहे हैं कॉंग् तो उसी तरह के लोग आज कॉंग्रिस चला रहे हैं और इसलिए शंदीब दिक्षित खड़े हैं अर्विंद केजरीवाल के घर पे मुझे तो यह लगता है कि कहीं ना कहीं शीला दिक्षित जी की जो मिर्ति हुई है शायद वो कुछ साल और होती अगर जिस प्रकार का अर्विंद केजरीवाल ने उनके खिलाफ अभियान चला है या वो अभियान ना हुआ होता तो शायद कुछ समय और होती हुआ हमारे बीच में लेकिन उनका बेटे ही खड़ा हुआ है वहाँ पर तो क्या ही बोला जाएगा उनकी राजनेतिक विवश्टा हो लेकिन देखने में तो किसी को अच्छा नहीं लगा है राहुल गांधी को आप मीर जाफर गांधी क्यों कहते हैं नहीं मैंने कभी किसी समाई पर कोई टिपनी की होगी लेकिन मेरों को यह जरूर लगता है कि देश के बाहर जाकर जब तब आप किसी राजनेतिक दलके नहीं होते तब आप विपक्ष के नेता नहीं होते तब भारत को प्रतिनित्तु करते हैं लेकिन वहां पर अगर आप बैठे और वहां पर आकर आप बोले कि भारत एक देश ही नहीं है वहां पर आप भारत के खिलाफ बयान देकर और यह और कॉंग्रेस पार्टी अगर आप कहते हैं फिलेटा अब करना चाहते हैं आप ने नियम कि अवेल ना की इस्तरी की कोई रियायत आपको दीन दीन जा सकती है कोड ने बोला है कानून यह क्यां मैं कहता हूं कि आप सत्था का विपक्च बनिये ना आप राष्ट्र का विपक्च क्यों बन रहे हैं आप अज देश्ट्र में कोई प्लीर भी अच्छी पर्फॉर्मेंस कर ले तो आपका मुझ ल हुख जाता है आपके चहरे लटक देश विपक्ष का लोगतंतर में हमेशा एक इस्थान रहा है लेकिन जब आप राष्ट्र के विपक्ष में खड़े हो जाएंगे तो कैसे इस्थान बचेगा और इसलिए वह इस्थान खतम होता जा रहा है मैं को तो अब भी लगता है जो आपने चिंता जाहिर की वह चिंता आप सत्य के विपक्ष की चिंता है लोगतंतर में पख्च чॉश अगर सत्य को लगते पर निरचाश को एक बतने का खुला खालने का जहरीला प्रयेस करते दिखाई देंगे तो यहां 21 कि सधी है नया भारत है आप फूड डालो राज करो चल नहीं बाएगा यहां पर लेकिन फूड तो आप पे भी आरोप लगता कि आप भी फूड डालते हिंदों मुसल्मान की बीच में वापस उस सवाल पर आ रहा हूं तो फिर आप क्या कहेंगे तभी तो कहते हैं हम भी तत्थों पर बात करते हैं पर को दो दो उनका जनाधार से मापि तो फिर अब यह कहते हैं इलक्शन कमिशन का स्तमार्य है अब तो बहुत सारे आरोप और लगतें जुडिशनी पर कुछद करूप लगते हैं लेकिन चुनाओं सच में डेश के व सका देवस्ता आंग मैं वह जीता हैं तो ऑर वह और जहां हाडते हैं वहां सब कुछ खराब है तो फिर आप एक तराजू रख लीजिए कि यह चुनाओ निश्पक्ष नहीं है तो फिर जहां आप चीत रहें वहां पर भी उस तराजू का इस्तिमाल करो जी चलिए बिलकुल आखरी दौर में तो केजरिवाल के जेल जाने के बाद दो मंत्रियों की बहुत चर्चा है और वहां आतिशी और सौरफ भरद्वाज और सौरफ भरद्वाज आपके पुराने मित्र भी हैं क्या कहना चाहते हैं इन में से भी कोई मुख्यमंत्री हो सकता ह कि देखिए मेरे को सबसे पहले तो यह लगता है कि अर्विंद केजरिवाल का इस्तीफा होना सुनिष्चित है वो कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन वो इस्तीफा उनको देना पड़ेगा पहले वो कह रहे थे कि वो गिरिफतार नहीं होंगे तब भी हम लोगों यह गाता है उनके कर्मों को नस्दीकी से देखा और मैंने ये देखा कि जब आदमे इतनी तेजी से गिरता इज पतन होता है तो पतन जब होता है तो फिर अंत वहीं होता है वो उनका अंत उस दिशा में अगया और वहाँ ज्याद़ लोग ऐसे बचे नहीं हैं जो इस चोरी के आपकी बड़ी खुंदक है आमानी पार्टी नहीं परस्नल खुंदक इसलिए दिल्ली का हूं ना जिली वालों की परस्नल खुंदक होगी हमने दिल्ली को बरबाद होते वे देख लिया हमने यह देखा कि एक वैक्तीन देखिए चोरी माफ हो सकती है लेकिन भरोसे का जो हत्य होती है ना वह कोई कोई माफ नहीं करता दिल्ली वालों के अंदोलन के एक ऐसे भी तो लोग ते ना मिश्वाई जो अपनी नौकरी छोड़के आये थे कामदंदा चोड़के आये थे जो आगे थे जिन्होंने पैसे दान देने शुरू कर दी आज क्यों नहीं आपको वाइ अंनन ili वालों के साथ है कि पॉते घुचा मेरक हो भाग दी और क्या है और कर दो फूकर लोगे हैं अ तो आपको दिल्ली अध। 5vana1 ail जोग मिलेंगे उने के अन्धर यां अंधर जो मेरे अंधर दिख रहे हैं तो गुस्वा ज़े देशन घॉत्षित अ तो मेरे उस दिन भी आए जिस दिन अर्विंद केजरी वाल जेल जा रहे थे लेकिन हाँ डेफिनिटली वह तो खुशी के आसु थे कि दुख के आसु तो कि एक मेरा दोस्त अंदर जा रहा है नहीं दोस्तों थे आपके इस सही असाथी तो उनके लिए अच्छा हुआ कि वह कि उनके पापों का घड़ा चल चला गया था और बाहर रहते तो और पाप करते हैं अगर एक व्यक्ति के तो पर चैपर पर छोड़िया को पार की बाप कर लेकिन आप एक पास सोचिए ना मैं तो इसलिए कहता हूँ जो भी आरविंद केजरी वाल को वबहला चाहेंगा वो यह चाहेगा कि थोड़े दिन जेल मिले, जटका लगना जरूरी है, सत्ता का एहंकार, भ्रष्टाचार, कुछ भी कर दो, जनता को बेकूब बना दो, रोज सुबह उठके जूट बोलो, कम से कम 10-20 दिन ऐसे बीतें कि बंदे को रोज सुबह उठके जूटना बोलना पड़े वो इनके शरीर के लिए, उनके आत्मा के लिए, उनके भविश्क जीवन के लिए, उसकी बहलाई के लिए है। मुझे लगता है जो उनको व्यक्तिकर तोर पर चाहते भी होंगे न वह text委 दिन 15-20 दिन 30 महीना 2 महीना तो बैठ शायद अंदर जटका लगे कि मैं क्या करता था और क्या करने लग गया चलिए आखरी सवाल मेरा आपसे है कि एक तो इमोश्टल बात होती है दूसरी होती है कि अध्यात्मिक बात आप अध्यात्मे में बिलीव रखते हैं पूरी तरह से पूरी तरह से आपको लगत है तो अभी लास्ट किस धर्मस्तल पे गए आप मैं तो अभी बाबा बाकिश्वर जी के यहां दो दिन रुक कर आया उससे पहले हम लोगदतिया गए ते उससे तो एक उससे पर नीम करो ली बाबा के यहां कई बार होता है तो ऐसे गाड़ी उठा कई बार कई बार मायूस होते हैं तो कहां जाते हैं मैं मायूस होंगा या खुश होंगा मैं किसी मंदिर में मिलूंगा आपको अच्छा परिवार के साथ या किसी एक दोस्कों लिया और गाड़ी लेकर ड्राइव पे निकल गए और कही ना कहीं या गंगा नदी किनारे रिशिकेश हाइदवार में मेरे बहुत ही अजीज मित्र के बेटे ने भी अभी आदमत्या की तो कुछ कॉलेज वालेज की बात पर तो मेरे मन में यह विचार आया कि अगर आप वो जो पल है ना तनाव का केवल उसको बिता दो एक दिन दो दिन चार दिन पांच दिन और जब आप पीछे मुड़के देखोगे ना तो आपको लेगा वो तो कुस थाई नहीं उस पल की कोई अहमेत नहीं थी उस तनाव की कोई अहमेत नहीं थी उन कारणों की कोई अहमेत नहीं थी जिसको हम इतना बड़ा समझ लेते हैं कि अपने जीवन से भी बड़ा या अपने माता पिता के प्रेम से लेकिन समय जासी बीटता है तो पता लगता है उसकी तो कोई अहमेत ही नहीं थी जिस चीज को हमने इतना बड़ा मान लिया तो मैं तो यही जब भी ऐसा लगे कि रास्ते बंद है यह रास्ते रुख गए यह सामने कुछ दिखाई नहीं दे रहा इश्वर पे छोड़कर समय थोड़ा समय बिता लेना चाहिए मैं तो कहता हूं जब लगे रास्ते बंद है तो चुप चाप ओम नमशिवाय का पाठ करना चाहिए तो शायद जो बंद रास्ते वो खुल जाए और नहीं खुल ले होंगे तो अच्छे के लिए नहीं खुल लेंगे तो जैसे टाइटान करनी की जगा कभीकब ही तो अच्छे लए तो वक्त निकल जाता है साथ है बहूत बड़े कभीर है ऐद्शी श्रयआपके बिल्कुल सभी बात है चलिए लेकिन यह हमारे मन का था कि आप हमारे कारेकरम में आप भाग ले और एक जिसे कहते हैं कि ऐसा समवात करें जो की पॉलिटिकल भी हो लेकिन उसके साथ-साथ युवाओं को भी मेसेज दें बहुत बहुत शुक्रिया कपिल जी आपका आने के ल झाल